Hello students, today we start class 10th math chapter6 exercise 6.5. बेटा please like share and subscribe this channel. Question number 1 में देखिए, sides of a triangles are given below, determine which of the them are right triangles and each case a right triangle write length of the hypotenuse. आपको बेटा बोला गया है यहाँ पे आपको ट्रायंगल की साइड्स दी गई हैं और आपको ये बोला गया है कौन सा राइट ट्रायंगल है, अगर कोई है तो उसकी आपने हाइपोटेन्यूज की लेंथ बतानी है। तो यू नो दैट बेटा कि जो राइट ट्रायंगल होता है उसमें जो लॉन्गेस्ट साइड होती है उसका स्क्वायर इक्वल टू क्या आता है, sum of the other two side. ठीक है बेटा, तो आप यही लिखेंगे if triangle is a right triangle. ठीक है, अगर हमारे पास कोई राइट ट्रायंगल है तो फिर हमारे पास जो स्क्वायर ऑफ लार्जेस्ट साइड, क्या लिखेंगे आप, square of largest side equal to sum of, sum of square of other two side, squares of other two sides. ठीक है बेटा, अब हमारे पास हम ये साइड्स ले लेते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमारे पास हम ले लेते हैं A is equal to 7 centimetre है, बी हमारे पास 24 सेंटीमीटर है एंड सी हमारे पास 25 सेंटीमीटर है। ठीक है बेटा, तो हम देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास लार्जेस्ट साइड सी और ई है, तो सी का आप स्क्वायर करेंगे, 25 का स्क्वायर तो कितना आ जाएगा, 625 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये आ जाएगा आपके पास। फिर आपने अनदर टू लाइंस हैं आपके पास, ए स्क्वायर है और बी स्क्वायर। ठीक है, उनका भी स्क्वायर करेंगे, 7 का स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर, सेवन सेवन फोर्टी नाइन, twenty four होता है फाइव सेवन सिक्स। ठीक है, तो ये हमारे पास टोटल आ जाएगा 625 अगेन उसका स्क्वायर। इट मीन्स हमारे पास सी स्क्वायर जो है वो, अ, sum of square of other two side आया है, इक्वल हो गया। ठीक है, तो yes it is a right triangle. तो आप लिखेंगे it is a right triangle and आपको हाइपोटेन्यूज की लेंथ पूछी गई है तो आप लिखेंगे hypotenuse, hypotenuse is equal to क्या है आपके पास उसकी लेंथ 25 सेंटीमीटर। ठीक है बेटा, सेकंड पार्ट आप करेंगे यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं आप, इसमें आप ले लेंगे ए हमारे पास है थ्री एंड बी है हमारे पास एट एंड सी है हमारे पास सिक्स। ठीक है बेटा, तो आप बड़ी साइड देख रहे हैं बी, बी का स्क्वायर करेंगे तो एट एट ज़ा sixty four centimetre square and A square plus C square is equal to three का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस फोर सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, फोर्टी फाइव का सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो आप देख रहे हैं बी स्क्वायर और A square plus B square not equal आए हैं, तो आप लिखेंगे B square not equal to A square plus C square, तो hence it is not a right triangle. ठीक है बेटा, थर्ड पार्ट करेंगे अभी। थर्ड पार्ट में हमारे पास ए साइड है फिफ्टी ले लेंगे आप, बी हमारे पास एट्टी है एंड सी हमारे पास हंड्रेड है बेटा। ठीक है, तो बी का स्क्वायर करेंगे आप, नहीं बड़ी साइड आपके पास सी है तो सी का स्क्वायर आएगा बेटा हंड्रेड का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा ten thousand and A square plus B square, A है आपके पास फिफ्टी का स्क्वायर प्लस बी हमारे पास है एट्टी का स्क्वायर। ठीक है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और टू ज़ीरो, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर एंड टू ज़ीरो, तो ये आ जाएगा nine hundred eighty nine hundred centimetre square. ठीक है बेटा, तो हमारे पास जो सी स्क्वायर है not equal to A square plus B square, तो hence this triangle is not a right triangle. Okay बेटा, फोर्थ पार्ट आप करेंगे यहाँ पे। फोर्थ पार्ट में आपको साइड दी गई है ये वाली, तो ए हमारे पास थर्टीन है, बी हमारे पास ट्वेल्व है एंड सी हमारे पास फाइव है। बड़ी साइड है आपके पास ए, ए का स्क्वायर करेंगे थर्टीन का square one sixty nine centimetre square and next B square plus C square twelve का square plus five square is equal to one forty four plus five twenty five is equal to one six nine, one six nine centimetre square. ठीक है बेटा, ये आया। तो इट मीन्स हमारे पास, अ, ए स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आया, B square plus C square. तो hence This triangle is a right triangle. तो इन्होंने बोला जो राइट ट्राइंगल है उसका हाइपोटेन्यूज बताएंगे। तो हाइपोटेन्यूज की लेंथ क्या है, हाइपोटेन्यूज तो वो है हमारे पास बड़ी साइड है थर्टीन, ठीक है। तो आप लिखेंगे थर्टीन सेंटीमीटर। ओके, तो हमने फर्स्ट में क्या लिखा था, सी, हाँ ठीक है, ओके, थैंक यू।